दोस्तों United Nation में एक अलगी comedy चल रही है आपको जानके हैरत होगा वो देश जहां पे मस्जिद तोड़कर toilet बनवाया जाता है जहां पे पुराने पुराने सेक्डो साल पुराने मस्जिदों में जो मिनार है मिनार हटवा दिया जाता है वो देश जहां पे जो इसलाम में कलमा ह रहा है किसके साथ मिलके अपने भाड़े के टट्टू पाकिस्तान का इसमें इस्तमाल किया गया है दोस्तों यहां पे भारत ने इस दोगलेपन के अल्ट्रा प्रो मैक्स वर्जन को कॉल आउट कर दिया इंडिया ने साफ-साफ कहा दिया कि हम तो इस प्रकार के resolution को boycott करते इसमें हम vote नहीं करेंगे इंडिया का जो कहना है वो बड़ा साफ है देखिए जहां तक बात है इसलामोफोबिया की आप वहीं पर क्यों रुप जाते हैं उसके आगे भी बढ़िए अब्रैमिक से आगे बढ़िए और देखिए किस प्रकार से दुनिया में इतने सारे इतने सारे अगर आप देखे तो सिक्स हैं बुद्ध हैं उनको कैसे धर्म के आधार पे परसीक्यूट किया गया कैसे बाम्यान बुद्धा को उड़ाया गया क्या वो सब आपको नहीं दिखता उनके दर्द पे मरहम या पट्टी लगाना दूर की बात है क्या आप मानते भ अगले पन के अल्ट्रा प्रो मैक्स को भी आज हम इस वीडियो में बेनकाब करने वाले इससे पहले आगे पड़े आप लोगों से निवेदर ने वीडियो को लाइक कर दें अलगले गृप्स में शेयर कर दें और भारत समवात को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भू लें बेल आइकन जरूर दबाएं दोसर यूएन जनरल इसिंबली ने एक ड्राफ्ट रिजलूशन इंट्रोड्यूस किया है कि ड्राफ्ट रिजलूशन किसके द्वारा स्पॉंसर है पाकिस्तान को स्पॉंसर चाइना ड्राफ्ट रिजलूशन किस पर है इस्लामोफोबिय United Nations General Assembly में 193 members हैं, उन्होंने इस resolution को अगर आप देखे तो adopt भी कर लिया है, measures to combat the Islamophobia, अगर आप देखे तो 193 members में से 115 members ने इसके favor में vote किया, एक भी देश ने इस resolution के against vote नहीं किया है, 44 देश ऐसे हैं जिन्होंने abstain कर दिया, boycott कर दिया, काम vote ही नहीं डालेंगे, जिसमें India है, जिसमें Brazil है, जिसमें France है, Germany है, Ukraine है, UK है और Meloniji है, Italy भी है, तो दोस्तों ये जो देश हैं इन्होंने abstain किया है, resolution किस पर था, resolution कह रहा है कि जो ongoing violence हो रहा है against Muslims, उसके खिलाफ दुनि नहीं है, उन्होंने ये भी कहा, resolution की मांग थी, कि UN Secretary General, एक special envoy to combat Islamophobia, appoint करें, अब दोस्तों, इस पर क्या भारत ने कहा, क्या भारत की प्रतिक्रिया थी, वो तो देखी लेते हैं, लेकिन, सबसे पहले, चाइना की दूगलेपन को भी तो देखें, जिन्होंने, इसको co-sponsor कि है, दोस्तों, यहाँ पर Al-Jazeera का एक opinion piece, जो आपको में दिखा रहा हूं, वो कहते हैं, अगर आप Chinese लोगों से पूछें, जो Chinese thought process, जो thinkers हैं, Communist Party of China में जो हैं, उनसे अगर आप पूछें, तो वो तो कहते हैं, कि Islam एक मानसिक बिमारी है, जिसका इलाज होना चाहिए, इस प् पीजिंग का डूडियान मॉस्क है, एक जमाने में इसमें इस प्रकार से डोम हुआ करता था, मिनार हुआ करते थे, आर्किटेक्चर अगर आप देखें, तो इस प्रकार से आर्क्यूरेट याने आर्चेज होगेरा आपको देखने मिलते थे, क्या किया गया, सारे के सारे डोम हटवा दिये गए, और चाइनीज मंदिरों में जैसा होता है, चाइनीज स्टाइल आर्किटेक्चर में जैसा होता है, वो डोम हटके उस प्रकार का आपको जो टॉप है वो देखने मिल रहा है, इसके सिवा ये जितनी भी नकाशी होगे रहा थी, जो इसलामिक आर्कि बिल्डिंग लगती है, अब इसलामिक बिल्डिंग है तो एरेबिक लगेगी, वो कहे रहें ना ना इसको चाइनीज बनाओ, और इसी प्रक्रिया को वो कहते हैं सिनीसाइजेशन, पूरे चाइना में इसलाम को इन्होंने सिनीसाइज कर दिया है, यह जो मौस्क के दोस्तो शिन्जियांग में एक मौस्क था, उसको तोड़के पबलिक टॉइलेट बनवा दिया है, जिया दोस्तो, मस्जिद तोड़के वहाँ पे शोचाले बन चुका है, और यह देश क्या कर रहा है, को स्पॉंसर है, किस पर इसलामोफोबिया पर, दोस्तो कुछ दिन पहले कि य न्यूज है, अभी वीडियो मत देखे, ये न्यूज पढ़िए, एक विमन थी पाकिस्तान में, इन्होंने एरबिक स्क्रिप्ट में कुछ लिखा हुआ, ड्रेस पहन लिया था, क्या हुआ उसके बाद, लगबग लिंचिंग हो गई थी, उनकी मॉब के तबारा, अब आप पर एक जाबाज पुलिस ओफिसर थी, विमन जो की उन्हें बचा के निकाल ली, लेकिन वहाँ पे इतनी छोटी सी बात पे भी लोग जान ले लेते हैं, और कोड भी जस्टिफाई कर देती है, ये हालत है उनके कोड्स की, अब दोस्तों, उसके जो मालिक देश है चाइना, वहाँ पे देखे क्या हुआ है, ये देख रहे हैं, ये रेस्टोरेंट की जमीन है, फ्लोर है, उसमें टाइल्स हैं, जिनमें कलमा लिखा हुआ है, जिसके उपर लोग चलते हैं, जूठा खाना गिरता है, आप जानते ही है चाइना में तो पोर्क काफी जादा खाया जाता पोर्क भी गिरता होगा और इस पर दोस्तों अगर आप देखें तो यह चाइना के शिंज्यांग में हो रहा है वहां पर कोई हो हला नहीं है कोई सोशल मीडिया कैम्पेंग नहीं है इसलाम खत्रे में आ गया है लेकिन उसको देखके आग बंद कर लेता है पाकिस्तान अर्ड दुनिया को पाठ पढ़ा रहा है बात सिर्फ इतनी नहीं है चाइना में अगर आप उइगुर्स की बात करें तो उनके लिए कॉंसेंट्रेशन कैम बनाए गए हैं जिसमें चाइना के स्पेशल रिलिजियस अफेर्स ऑफीशल है उन्होंने साफ साफ कहा है जो उइगुर् है वो नसल बदल दी जाए जो कनेक्शन से हो हमेशा खतम कर दिये जाएं आप देख सकते हैं कि यह तो दो मोहे लोग है उइगुर्स की बात हो रही है इनको निकाल लिए और जब तक यह इनका अस्तित्व खतम ना हो जाए तब तक इनकी नसल बदल दीजिये यह देश इस प्रकार की अगर आप देखें तो वहाँ पर आपको क्या कहते हैं दो मुहाँपन या दो गिलापन अल्ट्रा प्रो माक्स देखने मिल रहा है देखिए भारत का जो स्टैंस है रुचिरा कंबोज जी ने कहा है दियान से सुनिए यह क्या कह रही है तीन मिनट का वीडियो है दर असल दोस्तों मैं तो 6 मिनट का है मैंने कंप्रेस करके इसको 3 मिनट का बनाया है थर थे नंटेंभी आष्ट्री पो Werk इर एकरी है उंट काताथ आ ड्लिजोट्रा अथ ह также पिलाके इसे इसे कामँड़ॉमा अब आष्टकर एका यह सून करी बारत कारी है यह की hearing the right video सरी फ़ारे हिखारे kwestा इसे गथशीarnaruktur टिया सब्सकी हर खिंद बमठनोंपोपब रिलिजैना ठार्जायु मिस्वेटी बट्ति बिलिजले प्रोलिज़ ते फिलिजले प्रिलिजिभ थे बीन for Mexican ECP doctor the broader scope of religious discrimination that persists globally. While the issue of Islamophobia is undoubtedly significant, we must acknowledge that other religions are also facing discrimination and violence, allocating resources solely to combat Islamophobia, while neglecting similar challenges faced by other faiths might inadvertently perpetuate a sense of exclusion and inequality. Moreover, the substantial budgetary implications of establishing such a position prompt us to pause and reflect on whether this is the most effective use of resources. Could we not achieve greater impact through a more inclusive approach that addresses religious discrimination in its entirety? Therefore, we are in principle opposed to the creation of the post of a special envoy on the basis of a special religion. We trust that the resolution adopted today does not establish a precedent that could result in numerous resolutions centered on phobias tied to specific religions, potentially dividing the United Nations into religious camps. It is crucial for the United Nations to maintain its stance above such religious concerns which have the potential to fragment us rather than unite us under the banner of peace and harmony embracing the world as one global family. Mr. President, as I conclude, I will state that India stands against all forms of religiophobia, be it anti-Semitism, Christianophobia, Islamophobia, as we stand against all anti-Hindu, anti-Buddhist, and anti-Sikh sentiments. One final point, Mr. President, this concerns a delegation that, much like a broken record, remains sadly stagnant while the word progresses. It is unfortunate indeed to witness this delegation's limited and misguided perspective on matters relating to my country, the more so when the General Assembly considers a matter that demands wisdom, depth, and a global outlook from the entire membership, perhaps not the forte of this delegation. Thank you. तो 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 आप लोगों ने सुना, रुचिरा कंबोज जी ने लगबग आपने सुनी लिया है, एक बार मैं जल्दी से आपको समराइस कर देता हूं, इन्होंने का कि हाँ भाई, जितना भी अगर इस्लाम के नाम पे कहीं पे इस प्रकार से अगर जीूज के खिलाफ एंटी सेमितिजम कहीं हो रहा है, तो उसके भी खिलाफ हैं, उसके भी हम कंडम करता है, लेकिन एक बात याद रखिएगा, कि इस प्रकार से पर्सीकीूशन, इन अबरहेमिक रिलीजेंस के सिवा भी, बाकी धर्मों के खिलाव भी persecution होता है मत भूलिये दुनिया में 1.2 billion हिंदूज हैं 535 million buddh हैं और 30 million से अधिक 6 हैं उनके खिलाव किस प्रकार से persecution हुआ है मत भूलिये उन्होंने याद दिलाया कैसे बाम्यान caves को कैसे तालिबानियों ने लगा के उड़ाया था मत भूलियेगा वैसे ही कैसे 6 अब रिसेंटली परसीक्यूट हुएं तालिबान के द्वारा तो ये सब वो याद दिला रही और कह रही है कि इसलिए मेरा मानना है कि बस आप एक मधभ को पकड़ लीजिए और उसी के लिए सब कुछ कीजिए इसलामोफोबिया इसलामोफोबिया और उसके नाम पे दिन मनाईए एक स्पेशल आफिसर एपॉइंट कर दीजिए ये गलत है आप रिलिजियोफोबिया कीजिए कि धर्म के अधार पे लोगों को पर सिक्यूट किया जा रहा है तिर्फ इसलाम के नाम पे नहीं होता बाकी धर्मों के नाम पे भी होता है ये मत भूल के और इसी पे वो कहरें कि अगर आप ऐसे स्पेशल आफिसर एपॉइंट करेंगे तो कही न कहीं फंड्स को भी आप ड्रेन करेंगे और साथ-साथ आप दुनिया को भी अलग-अलग धर्म के आधार पे कैम्स में तोड़ देंगे तो ये न वो जगह नहीं है जहां पे दुनिया को अलग-अलग गड़ों में तोड़ा जाए इंस्टेट दुनिया को एक जुट होके करने का वो प्लैटफॉर्म है और आप उसको खराब कर देंगे इस प्रकार की चीजों से दोस्तो आईए आपको एक fun fact बताता हूँ बड़ा interesting fun fact है यहां दे तुनिया ड़ा दोस्तो आपको याद होगा 2019 में Christ Church अटाक हुआ था और उसके बाद से जहां पे आईट्स ओफ दी मार्च क्या है यह आईट्स ओफ दी मार्च दोस्तो दरसल अगर आप देखे तो जूलियस सीजर को आपको मालूम है किस प्रकार से खंजर मारा गया था पीट पे उसके पूरे ग्रुप ने जो भी लोग थे सब ने मिलके सेनेट के जो थे समने मिलके पीट पे इस प्रकार से खंजर मारा था इसी को कहते हैं आईट्स ओफ दी मार्च कहा जाता है 15 मार्च वो दिन होता है जिस दिन कुछ बुरा होता है यह कोई मतलब बैड उमिन कहलाता है 15 मार्च और अगर आप जूलियस सीजर के बारे में जो विलियम शेक्सपियर ने लिखा है उसमें भी एक फॉर्चुन टेलर आते हैं जब सेनेट में सीजर घुसने वाले होते हैं उस वक्त उनको बुलते हैं आज ही है आईटस ओफ दी मार्च तो वो कहते हैं कि हां मुझे मालूम है आज आईटस ओफ दी मार्च है ऐसा क्या है अभी गया नहीं है अभी दिन बाकी है सतर करहना और इनके साथ ऐसा हो जाता है कौन सा दिन है पंदरा मार्च जिस दिन इंटरनाशनल डे टू इस्लामोफोबिया मनाया जाता है और उसी दिन अगर आप देखें तो जुलिय सीजर पे पीट पे खंजर मारा गया था क्या कनेक्शन है इसलाम मैं कुछ नहीं कह रहा है इसलाम याद रखिएगा और इंटरनाशनल डे टू कॉमबैट इस्लामोफोबिया भी याद रखिएगा पंदरा मार्च तो दोस्तों उमीद करता है वीडियो आपको पसंद आई होगी लाइक जरू कीजिएगा इसके सिवा आप चाहें त आप दे सकते हैं इसके सिवा अगर आप विदेश में है तो आप एपल के माधिम से भी सपोर्ट कर सकते हैं पर सबसे बड़ा सपोर्ट है आपके सब्सक्राइब बटन को दबाना आपके बैल आइकन को दबाना आपको और एक वीडियो दिख रहा होगा अपको भी अवश् एक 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 बष्सक्वर कि में आपके सब्सक्राइब आपके सबस्वाना आपके सबस्क्राइब बबगने को दिख एक प्रहा होगा रहा होगा